नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। आज फिर हम प्रोफेसर सत्यजीत रथ के साथ चर्चा करेंगे, जो अभी वैक्सीन की इजाज़त दी गई है उसके बारे में हमारी क्या रवैया होनी चाहिए। इसके बारे में काफ़ी क्रिटिसिज्म आ रही है, ख़ास तौर से वैज्ञानिक सेक्शन से, और कुछ जगहों से ये बात आ रही है कि अंग्रेजी एक क्या कहते हैं कॉन्स्पिरेसी थी जिसको उलट के भारत बायोटेक की वैक्सीन को स्वीकृति मिली है। बहुत बड़ी जीत है हमारी, जिसको हम अपने भाषा में इसको वैक्सीन नेशनलिज्म कहेंगे। सत्यजीत, पहली बात तो यह है कि वैक्सीन की इजाज़त लेके सिर्फ यहाँ नहीं, यूके में भी काफ़ी बहस चल रही है और कुछ हद तक अमेरिका में भी ये बहस पहुंच चुकी है। खास तौर से मैं यूके से शुरू करता हूँ, अपने वैक्सीन पे बाद में आता हूँ। वहाँ पर एक अनोखी बात कही गई है कि 12 हफ्ते के बाद सेकेंड डोज देना चाहिए। कुछ क्वार्टर से ये बात आ रही है, इसीलिए की गई है क्योंकि ज़्यादा पैमाने पे लोगों को हम फर्स्ट वैक्सीन दे पाएंगे, इससे बीमारी शायद कम हो जाएगी, और सेकेंड वायरस सेकेंड डोज को इसीलिए डिले करते हैं। और कुछ लोग कह रहे हैं कि सेकेंड को डिले करने से शायद ज़्यादा बेहतर फल मिलेगा। मुझे लगता है ज़्यादा फल मिलने की कोई इस तरह की बात नहीं आई है, ये सिर्फ कंट्रोल करने के लिए जल्दी, क्योंकि ब्रिटेन में अब हम सभी जानते हैं कि काफ़ी हालत फिर ख़राब हुई है, एक नया स्ट्रेन आया है जिससे बड़ी तेज़ी से फिर संक्रामक डिजीज़ Coronavirus फैल रही है। तो आपको क्या लगता है किस वजह से ये, ये तीन थ्री मंथ्स, करीब तीन महीने के अवधि में सेकेंड डोज देने की बात कह रहे हैं, जबकि पहले ये 28 दिन के लगभग देने की बात हो रही थी?
Um, मैं ये कहूंगा कि दो तीन मुद्दे गौरतलब है। पहला मुद्दा यूं है जिसका जिक्र आपने प्रबीर किया नहीं है, और वो ये है कि जहां तक सुरक्षा का सवाल है, वैक्सीन्स की सुरक्षा का सवाल है, उसमें सुरक्षा की जांच में किसी भी वैक्सीन को लेकर, ना साइनोफार्म की या साइनोवैक की चीन वाली वैक्सीन्स, ना गमालिया की रशियन वैक्सीन्स, ना क्यूबा की जो चार वैक्सीन्स आज क्लिनिकल ट्रायल्स में हैं, इंसानी जांचों में है, ना फाइजर बायोएनटेक की, ना मॉडर्ना की, ना ऑक्सफोर्ड की, ना आईसीएमआर भारत बायोटेक की। हर एक वैक्सीन की सुरक्षा सही तरह से जांची परखी गई है। इन, इनमें से किसी भी वैक्सीन को लेकर लेने में सुरक्षा की दृष्टि से हम, हमें हिचकिचाने की कोई जरूरत नहीं।
ये phase one, phase two trials
Phase one, phase two trials बगैर शॉर्टकट के सारों की नापी की गई है, नापी गई है और सुरक्षा प्रमाणित है। पहली बात, क्योंकि ये बात जब बहस शुरू होती है तो कभी-कभी ये लगने लगता है कि सुरक्षा को लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं और ये बिल्कुल सही नहीं है। तो पहली बात हम सबने ये याद रखनी चाहिए। तो बहस किस चीज को लेकर है, तो मैं दूसरे मुद्दे पर आऊंगा जिसका जिक्र आपने किया कि यूके में ये बात चल रही है कि वैक्सीन का, ऑक्सफ़ोर्ड-एस्ट्राज़ेनेका की जो वैक्सीन है, तो टीके का जो दूसरा डोज देना है वो जांच में चार हफ्ते बाद दिया गया, लेकिन यूके की अथॉरिटीज ने ये कहा है कि चार से बारह हफ्ते के दरमियान दें तो भी कोई बात नहीं है, चल जाएगा, ना कि बारह हफ्ते बाद, बल्कि चार से बारह हफ्ते के दरमियान, ना सिर्फ बिल्कुल चार हफ्ते बाद। तो उससे जाहिर है, जैसा आपने कहा, दूसरे डोज की अवधि थोड़ी आगे चला दें तो और ज्यादा डोसेस हाथ में रहेंगे जब डोज की सप्लाई कम है तब, और, और चंद लोगों को दे पाएंगे। ये एक बात है। लेकिन जब ये डिसीजन दिया गया, जब ये निर्णय दिया गया, तब यूके की अथॉरिटी ने ये कहा कि आप डेटा है, जो सबूत है वो सामने है, सबूतों को जब परखें, सबूतों की तलाश करें, तो ये मालूम होता है कि जांच के दरमियान भी बिल्कुल चार हफ्ते मतलब अट्ठाईस दिन बाद तो सब हर एक डोज दिया नहीं जाता। किसी के घर में ये परेशानी होती है, वो हफ्ते दो हफ्ते तीन हफ्ते बाद आके डोज लेता है, वगैरह वगैरह वगैरह। तो जब सारे आंकड़े परखे गए तब ये सामने आता है कि जिन लोगों को चंद हफ्तों देरी से दूसरा डोज मिला है उनमें भी प्रोटेक्शन, सुरक्षा अच्छी खासी दिखाई दी है। और ये आधार है यूके की अथॉरिटी को कि थोड़ा थोड़ा कुछ नतीजा उनके पक्ष में जाता है कि सुरक्षित है यूं दूसरे डोज का दूरीकरण करना एक हिसाब से। इसी तरीके से अमेरिका ने ये कहा है कि हम सोच रहे हैं कि मॉडर्ना की जो वैक्सीन है उसका पहला डोज, आधा डोज अगर दें तो कई ज्यादा लोगों तक पहुंचेगा। अब सवाल ये है कि क्या इसका सबूत है? तो वो कह रहे हैं कि जो जानवरों के प्रयोगों पर आधारित सबूत हैं उनको देखते हम सोच रहे हैं कि इंसानी डोज को आधा कर दें।
तो आप कह रहे हैं कि इन सब जो निर्णय ली गई है इसका कुछ डेटा आधार है जिसके आधार पे ली गई है, तो इसीलिए वो उस तरह का नहीं है कि बिल्कुल कोई डेटा के बगैर इस डिसीजन को लिया गया हो, ये आपका कह रहे हैं। तो ये एक तो डेटा है और एक है कि वैज्ञानिक अनुमान कुछ चीजों में हम कर सकते हैं डेटा के आधार पे, जिस पे एक इन्फॉर्म्ड हम चॉइस कर सकते हैं कि इस हालात को देखते हुए हम क्या करें, ये कहने का मतलब है।
बिल्कुल।
तो आप इसको एक इन्फॉर्म्ड चॉइस वैज्ञानिक आधार और डेटा के ऊपर निर्भर करते हुए इन डिसीशंस को आप उस दृष्टिकोण से देख रहे हैं कि ये शायद इसको माना जा सकता है क्योंकि इस वक्त काफी तेजी से बढ़ रहा है, खास तौर से यूके, यूएस और कुछ जगहों पे भी, और इसीलिए वैक्सीन अगर पर्याप्त मात्रा में नहीं है तो इस तरह के चीजें जो अगर पर्याप्त मात्रा में होता तो हमसे नहीं करते, पर इसको इन हालात को देखते हुए शायद कर सकते। अब आते हैं जो दूसरी बात आपने छेड़ी, जो मैंने भी जिक्र किया था शुरुआत में, कि यहाँ पर हमने एस्ट्राजेनेका को हमने क्लियरेंस दी है, इसके ऊपर यहाँ पर फेज वन फेज टू ट्रायल्स की डेटा हमारे पास है और ब्राजील और यूके का डेटा है फेज थ्री ट्रायल्स की। यहाँ की फेज थ्री ट्रायल्स अभी तक खत्म नहीं हुई, पर दुनिया की जिस तरह से ट्रायल्स के आधार पे दी जा रही है, है उससे कोई डेटा सबमिट की गई हो तो उसकी इमरजेंसी यूज किस आधार पे दिया गया है,
जी, तो ऑक्सफ़ोर्ड-एस्ट्राज़ेनेका सीरम इंस्टीट्यूट की के टीके को जो अनुमति दी गई है, जिसे कोविशील्ड सीरम इंस्टीट्यूट ने नाम दर्ज किया, तो इस कोविशील्ड का, जैसा कि आपने कहा, फेज वन और फेज टू जांचों का नतीजा सामने है हिंदुस्तान।
नामकरण किया है।
बल्कि छपा नहीं है किसी प्रमाणित पर्चे में, लेकिन जो रेगुलेटरी अथॉरिटी है उनके साथ, उनके हाथों में दर्ज किया गया है। साथ साथ जैसा आपने कहा, यूरोप में और दक्षिणी अमेरिका में उसकी असरदारी की जांचें हुई हैं और वो असरदार साबित हुई हैं। और जैसा कि आपने कहा, असरदारी की जांच हर देश में इस इन हालातों में हो नहीं सकती, इसलिए उसको अनुमति देना मेरे हिसाब से एक तरीके से जायज है। हम ये याद रखें कि जितनी भी टीकों को अनुमतियां दी गई है, ना सिर्फ हिंदुस्तान में बल्कि दुनिया भर में, वो सारी इमरजेंसी यूज के लिए दी गई है। तो हम यहाँ बातचीत कर चुके हैं कि हिंदुस्तान में इमरजेंसी यूज का मतलब क्या है। क्या वो बतौर क्लिनिकल ट्रायल की होंगी? अगर बतौर क्लिनिकल ट्रायल की होंगी तो क्या भारत सरकार ने जो योजना बनाई है टीकाकरण की, उसमें इस तरीके का क्लिनिकल ट्रायल का ढांचा मौजूद है या नहीं, ये सब सवाल उठते हैं। लेकिन कम से कम हम ये मान के चले कि ये एक, एक तरीके से हम कैलकुलेटेड रिस्क ले रहे हैं पेंडेमिक के हालात में। अब आई आईसीएमआर और भारत बायोटेक वाले कोवैक्सीन की बात। तो जैसा कि आपने कहा, फेज वन और फेज टू ट्रायल के नतीजे कोवैक्सीन के रेगुलेटरी अथॉरिटीज के पास दर्ज हुए हैं। तो जाहिर है कि कोवैक्सीन भी सुरक्षित है, उससे कोई खतरा नहीं है और लेने में कोई हर्ज नहीं है व्यक्ति के लिए। सवाल ये है कि जो शुरुआती नतीजे प्रोटेक्टिव ट्रायल से निकलने चाहिए, जिनके आधार पर हम कह सकें, जैसा कि बायोएनटेक फाइजर को लेकर, जैसा कि मॉडर्ना को लेकर, जैसा कि गमालिया को लेकर, जैसा कि साइनोफार्म को लेकर, जैसा कि ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका को लेकर, कि शुरुआती नतीजे ये कहते हैं कि टीका असरदार है। क्या कोवैक्सीन को लेकर ऐसे शुरुआती नतीजे भारत बायोटेक ने रेगुलेटरी अथॉरिटी के पास दर्ज करे हैं या नहीं? अब जवाब इसका दो तरीकों से चिंताकारक है। एक, सुनने में आता है कि ऐसे नतीजे अभी तक दर्ज करे नहीं किए, और अगर वैसा है तो फिर हमने हमारी जो हम हमारी जो प्रम, प्रमाण प्रमाणित करने करने की व्यवस्था है उसे और एक कदम ढीला कर दिया है।
ये करने में भी कोई हर्ज नहीं है, लेकिन क्यों किया गया है, किस आधार पर किया गया है, उसकी कास्ट बेनिफिट एनालिसिस क्या है, वो कही जाए। अगर इस तरीके के नतीजे दिए गए हैं तो वो कहा जाए। मुद्दा ये है कि ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए। जब ऐसे नतीजे लिए जाते हैं जो जिन्हें अनयूजुअल इमरजेंसी डिसीजंस आप कहें, तो जब ऐसे नतीजे लिए जाते हैं तो उनके आधार की खुलेआम चर्चा होनी चाहिए, ना कि सवाल पूछने वालों को सिर्फ गद्दार और देशद्रोही कहें, लेकिन सवाल का सही जवाब दें, सब पहलुओं की आम चर्चा हो और सामने आए लोगों के कि किस आधार पर कौन सा नतीजा दिया लिया गया है।
यहाँ पर और एक सवाल आया कि जो एडजुवेंट इस्तेमाल की जा रही है तो उसमें एक एडजुवेंट अभी तक बड़े पैमाने पे इस्तेमाल नहीं हुआ है इस तरह के वैक्सीन में। इसके बारे में आपका क्या कहना? प्रोफेसर गगनदीप कांग ने इस चीज का जिक्र किया है।
तो उनका कहना सही है कि जब कोई नई चीज इस्तेमाल होती है तो उसकी सुरक्षा को लेकर हमें और भी जागरूक रहना पड़ता है। तो बाकी जैसे कि फाइजर बायोएनटेक की या मॉडर्ना की वैक्सीन हो, जो एमआरएनए वाली वैक्सीन है, वो तो वैक्सीन ही अभी तक इस तरीके की कभी इस्तेमाल नहीं हुई है। लेकिन चूंकि उनकी हजारों में जांच में इस्तेमाल हो चुकी है और उनके असरदारी का के नतीजे ना आए हों, लेकिन सुरक्षितता के नतीजे तो उनके आए हैं। तो ये जो नई एडजुवेंट की कंपोनेंट है उसको लेकर कुछ चंद सौ लोगों में सुरक्षा की जांच हुई है, तो ये मुद्दा जायज है। लेकिन मेरे लिए ये मुद्दा उतनी अहमियत नहीं रखता जितनी अहमियत प्रोसेस इंटेग्रिटी और प्रोसेस ट्रांसपेरेंसी का मुद्दा रखता है।
वो मुद्दा
तो मेरे लिए अहम मुद्दा वो है।
अहम मुद्दा वही है। आखिरी बात पे आना चाहता हूँ, ये हर चीज हिंदुस्तान में, भारतवर्ष में हर चीज राष्ट्रीयवाद से जुड़ रहा है। आप किससे शादी करें, आप किस चीज के बारे में आप क्या कहें, सब चीज पे अगर आप मोदी जी से सहमत नहीं, सहमति आपकी नहीं है। अब सुब्रमण्यम स्वामी की भी चर्चा हो रही है कि उनकी ट्वीट से पूरा ये प्रेशर बिल्ड हुआ कि अंग्रेज वैक्सीन के साथ साथ एक देसी वैक्सीन भी होनी चाहिए। आपको क्या लगता है कि हम एक ऐसे जगह पे पहुंच रहे हैं, सचमुच वैज्ञानिक दृष्टिकोण रखना ये बड़ा मुश्किल पड़ रहा है?
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप प्रबीर, और जैसा कि मैंने पहले भी निर्देश किया था, इस मुद्दे पर जो लोग सवाल उठाएं उन्हें गद्दार कहें और उनके सवालों को लेकर बात ना करें। जो जानकारी सार्वजनिक जानकारी में होनी चाहिए वो वहां तक ना पहुंचा के एक भ्रम सा निर्माण करें कि हमने भी वैक्सीन बना दिया। जो ये हम याद रखें कि, और इसके लिए शायद आपको हमें भी कुछ ना कुछ कहा जाएगा, लेकिन हम याद रखें कि जो वैक्सीन आईसीएमआर और भारत बायोटेक ने बनाई है तो सराहनीय तो जरूर है, उसमें तो कोई शक नहीं है, लेकिन उतनी नई नहीं है। साइनोफार्म ने, जो चीनी सरकारी कंपनी है, उन्होंने छह महीने पहले बिल्कुल इसी तरीके की वैक्सीन बना के उसकी जांच करवाना शुरू करा है। और सिर्फ हिंदुस्तान में या चीन में नहीं, दुनिया में और भी ऐसी जगह हैं जहां पे बिल्कुल इसी तरीके की वैक्सीन बन रही है। तो ये जो एक तरह की राष्ट्र स्पर्धा का माहौल बना है, ये वैज्ञानिक दृष्टिकोण के लिए, वैज्ञानिक सोच के लिए और साझा समझदारी से सबने साथ मिलके महामारी का मुकाबला करने के लिए सही बात नहीं।
कि अगर ये देखी जाए तो Serum Institute भी उतना ही देसी है जितना भारत बायोटेक है, ठीक है।
जी बिल्कुल।
और वो जो अभी जो इस्तेमाल में आएगी हिंदुस्तान में, भारतवर्ष में, वो शायद उसका Serum Institute का उस पर काफ़ी एक जो योगदान रहा है और सबसे बड़ा दुनिया का वैक्सीन बनाने वाला कंपनी पुणे में है। इस पे भी स्पर्धा क्या कहते हैं कि अगर प्राइड करना है आपको तो इस पे भी आप कर सकते हैं कि हम दुनिया को वैक्सीन देंगे, ना कि ये बात कहे कि देसी वैक्सीन वर्सेस विदेशी वैक्सीन, जबकि भारत बायोटेक की भी एक कोलैबोरेशन है एडजुवेंट के लिए, उसका भी एक कोलैबोरेशन है एक विदेशी कंपनी, अमेरिकी कंपनी से। तो इस तरह विज्ञान में देसी विदेशी सवाल नहीं है, किसका कितना एफिकेसी है, कितना इफेक्टिव है, कितना सेफ है, उसकी वैज्ञानिक जांच पड़ताल होनी चाहिए। इसके बाद नॉलेज की इस तरह के बाउंड्रीज नहीं होती और वही चीज हम आज साई हब और लिबजेन का जो केस चल रहा है वो भी इस पर है कि विज्ञान क्या क्या दरवाजे सीमा होती है, लक्ष्मण रेखाएं होती है, विज्ञान क्या देशी विज्ञान विदेशी विज्ञान होती है, और वही चीज हम यहाँ भी देख रहे हैं उल्टी तरफ से।
बिल्कुल।
ये तो क्या कहते हैं, बहु मल्टीनेशनल कंपनियां कहती है तो मानते हैं कि गलत है, ये हमारे यहाँ भी वही चीज राष्ट्रीयवाद के लेकर उल्टी बात कही जा रही है, ये देखने लायक है।
जी, तो मैं तो यहां तक कहूंगा कि जो देशी दवा और टीके बनाने वाली कंपनियां हैं, उन उनका हमें अभिमान है, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। भारत बायोटेक पिछले तीस सालों से कई तरीकों के टीके बना रहा है और हम जो सवाल उठा रहे हैं वो भारत बायोटेक को लेकर नहीं है, वो सीडीएससीओ को लेकर है। वो सीडीएससीओ की जो प्रक्रियाएं हैं, अनुमति की प्रक्रियाएं, निर्णय प्रक्रियाएं हैं, उन प्रक्रियाओं के जो आधार हैं उनको लेकर है। ये सवाल सरकार से पूछे जा रहे हैं, भारत बायोटेक से नहीं पूछे जा रहे हैं। उन्होंने तो सिर्फ अर्जी करी है, जो निर्णय लिया है और जो निर्णय लेने वाले हैं उसको लेकर सवाल उठाए जा रहे हैं।
धन्यवाद हमारे साथ होने के लिए और इन चीज़ों की जो काफ़ी कॉम्प्लेक्स चीज़ हो जाती है इसको हमारे दर्शकों के सामने रखने के लिए। आज के लिए इतना ही। देखते रहिएगा न्यूज़ क्लिक, हमारे वेबसाइट पे भी ज़रूर आइएगा।